हेलो दोस्तों, TECHNO DUNIA में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आप सब कैसे उम्मीद है आप सब लोग अच्छे होंगे। दोस्तों आज इस वीडियो में मैं UTL solar gamma plus को लगभग 4 से 5 महीने यूज कर रहा हूँ। तो इसमें जो कितना बिजली को मैं सेव कर चुका हूँ वो दोस्तों आज इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा। तो चलिए इसको देख लेते हैं। और अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस तरह का वीडियो देखने के लिए जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। ये मेरा luminous का 200 एच का solar बैटरी है। पहले मैंने 150 एच का नॉर्मल बैटरी यूज करता था। ये C10 rating का बैटरी लेने का रीज़न जो है मैंने पिछले वीडियो में बताया था। और सोलर इन्वर्टर के साथ सोलर बैटरी C10 वाला रेटिंग लगाना ही चाहिए आपको, क्योंकि उसमें जो एम्पियर अच्छी तरीके से चार्जिंग डिस्चार्जिंग कारण आपको देखने के लिए मिलता है। तो चलिए इसको बिना टाइम का मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ किस तरह से मैंने 4-5 महीने में कितना यूनिट सेव कर चुका हूँ। ये मेरा 4 टोटल solar panel है और ये loomsolar की तरह से आता है, प्योर मोनोक्रिस्टलाइन panel है। और यहाँ पे 3 120 का और एक जो है 180 वाट का panel यहाँ पे लगा हुआ है। इसमें से काफ़ी अच्छी खासी एम्पियर हमको मिल जाता है। तो चलिए इसको मैं डिस्प्ले में आपको दिखा देता हूँ। और ये देखते हैं मोनोक्रिस्टलाइन का जो प्लेट का सेल है काफ़ी अच्छी तरीके से प्रोड्यूस करता है यहाँ पे एम्पियर, ताकि बैटरी को जल्दी से जल्दी चार्ज कर पाए, घर का लोड को भी उठा पाए। और 3 120 के साथ एक 180 किस तरह से मैंने कनेक्शन किया है, इसका थोड़ा सा ट्रिक है, मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा। और ये मेरा घर का इलेक्ट्रिक का मीटर कनेक्शन है, आप देख सकते हैं कोई भी मीटर यहाँ पे ब्लिंक नहीं कर रहा है, मतलब लोड बिल्कुल जो है घर का यहाँ पे पूरा दिन भर आपको यहाँ पे इन्वर्टर से चल जाता है, solar से। और रात के टाइम से जब तक बैटरी का चार्ज रहता है, ये मेरा टोटल सेटअप है, 8 से 9 बजे तक रात तक ये पूरा टोटल चल जाता है, उसके बाद जाके इलेक्ट्रिसिटी पे शिफ्ट होता है। तो ये आप देख सकते हैं 24% अभी लोड जो है चल रहा है। और जो मेरा ऊपर से 15.7 वोल्ट आ रहा है और 20 एम्पियर तक ये जा रहा है। और ये दोस्तों देख सकते हैं 126 एम्पियर, सॉरी 126 यूनिट मैंने यहाँ पे सेव कर चुका हूँ। ऑटोमेटिक मेंस है फिर भी कटिंग कर दिया और बैटरी वोल्टेज ये दिखा रहा है, मतलब सब कुछ यहाँ पे आपको शो करता है। ये मेरा बिल है जो गामा प्लस मैंने 7000 रुपीज़ के आसपास लिया था। और इसके ऊपर डेट देख सकते हैं 24 मई महीने का, शायद 24/5/2020 का 100 वहाँ से मैंने लिया और 126 यूनिट आज तक मैंने इसको सेव किया हूँ। और घर पे मेरा जो लोड चलता है काफ़ी हेवी लोड तो नहीं चलता, तो ज़्यादातर लाइट पंखा छोटा मोटा टीवी वगैरह चल जाता है। तो ये इसका टोटल जो है अभी तक मैंने सेव कर चुका हूँ। अगर यहाँ पे वेस्ट बंगाल में मैं रहता हूँ, अगर 7 या फिर 6.5 रुपीज़ करके भी माने पर यूनिट के, तो अब हिसाब लगा सकते हैं 126.9 मतलब 125 यूनिट का कितना बिजली आप सेव कर चुके हो अभी तक के लिए। टोटल अनबेस्ड रिव्यू था दोस्तों। और ये दोस्तों मैंने जो यहाँ पे लगाया हूँ एक DC MCB और ये जो वायर है आप देख सकते हैं 6 mm का वायर के जरिए मैंने DC MCB लगाया हूँ, ताकि जो है इलेक्ट्रिसिटी जब मतलब बाज वगैरह जैसे पड़ते हैं, मतलब जो इलेक्ट्रिक जो शॉकिंग का चीज़ होता है वो वाला शॉर्ट सर्किट और बारिश के टाइम पे जो होता है उसी के लिए इसको प्रोटेक्शन के लिए लगाया गया है। ये काफ़ी अच्छी चीज़ है, मैं इसको डाउन कर देता हूँ जब दोस्तों बिजली गिरता है तो इसलिए। तो ये 6 mm का वायर है, काफ़ी अच्छा इसका क्वालिटी आपको मिलता है। आप चाहे तो जितना हो सके इसका अच्छी MP जो mm वायर लगाने की कोशिश कीजिए। सभी का डिस्क्रिप्शन लिंक में लिंक दे दूंगा। तो ये मेरा प्योर रिव्यू है, आप देख सकते हैं। और इसको मैंने लगा के अच्छी तरीके से बिजली को बचत कर रहा हूँ। सभी चीज़ का डिस्क्रिप्शन लिंक में लिंक दे दूंगा। अगर आप चाहे घर में जो इन्वर्टर है उसको सोलर इन्वर्टर में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो ये आप लगा सकते हैं, बहुत सारा बिजली का बिल को बचत कर सकते हैं। तो thank you दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए। कोई भी सवाल सुझाव है तो कमेंट करके जरूर बताएं। Thank you, have a good day, bye.